दोस्तो आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे मिसेस आदीस या आप इसे कह सकते हैं मिसेस आदीस आपको जो कहना है कहिए तो इसे लिख है शीला सिमीत ने तो इसे हम स्टार्ट करेंगे उससे पहले मैं आपको बता दू कि मैंने आपके महरास्टा बोट के इंग्लिश के क वीडियोस मिल जाएगा और हाँ आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे क्योंकि जब भी हम आपके इस लेबस से रिलेटेड वीडियोस बनाएंगे तो वो आपके पास पहुंच जाएगा तो चलिए अप कहानी को शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको कैरेक्टर इसके बारे में थोड़ा सा बता दू तो ये है मिसेस आदीस मैं आपको बताता चलू कि ये एक फार्म हाउस में रहती है और ये बहुत ही काइंड है मतलब कि ये दिल से बहुत अच्छी है ये चीज मैं पुरूफ करूंगा अट दे एंड यानि कि जब ये स्टोरी खतम हो और इसकी अपेरेंस की बात करूं तो ये स्मॉल थीन वोमेन है जी हाँ छोटी सी है और पतली सी है वी तब ब्राउन हाड फेस मतलब दोस्तों जैसा हम कहते है न सौला रंग सावला रंग तो ये सावला रंग की है और इनके चहरे में रिंकल है क्योंकि इनका जो एज है व पतलब की ये क्या काम करती है तो दोस्तों ये करती है फार्मिंग और इनका एक बेटा है जिसका नाम है टॉम और इस टॉम का एक फ्रेंड है जिसका नाम है पीटर तो अब मैं कहानी आपको बताऊंगा तो एक दिन रात के अंधेरे में ये पीटर भाग रहा है और ये भा तो इसलिए ये अभी पहुँच चुका है मिसेस आदीस के कोटेज में तो इस कोटेज में आने के बाद ये मिसेस आदीस के घर के गेट के पास जाता है और बिना नौक किये यानि कि बिना दर्वाजे खट-कटाए ये घर के अंदर धुग जाता है तो अब मिसेस आदीस इसे देखती है और हाँ एक और बात मैं आपको बता दू कि इस वक्त मिसेस आदीस टी यानि की चाई बना रही है तो अब ये इसे देखती और कहती है कि क्या हुआ तुमने दर्वाजा खट-कटाया नहीं और अंदर आ गए तो अब ये पीटर कहता है कि चार कीपर्स मेरे पीछे पड़े हुए है अच्छा दोस्तो एक और चीज़ मैं आपको बताता चलू कि ये जो मिसेस आदीस है ना ये पीटर को उतना पसंद नहीं करती करती है बट उतना पसंद नहीं करती मिसेस आदीस देख रही है कि पीटर बहुत घबराया हुआ है तो इसलिए मिसेस आदीस प यहां पर बुक में यूज हुआ है उठाने चक्कर तो मैं आपको बता दू इसे आप कह सकते है चोरी करना तो यह पीटर शायद कुछ चोरी कर रहा था उसी वक चार कीपर्स इसे देख रहे है कि यह चोरी कर रहा है तो अब ये पीटर यहाँ पर कुछ भी नहीं कर सकता ये इन से fight नहीं कर सकता क्योंकि ये अकेला है तो शायद इसके पास gun था तो ये क्या करता है ये gun से एक को shoot कर देता है जी हाँ इसने एक बंदे को गोली मार दिया और वो बंदा वहीं पर मर गया और पिटर को नहीं पता कि इसने किसे मारा है क्यों क्योंकि यहाँ पर बहुत अंधेरा है ये उस बंदे का चहरा नहीं देख पाया जिसे इसने मारा है तो ये था flashback आप समझ गया होंगे तो चलिए अब फिर से present में आते हैं तो ये पीटर मिसेस आदिस से request कर रहा है कि मुझे छुपा लीजिए तो ये मिसेस आदिस कहती है कि तुम इतने like के नहीं हो कि मैं यहाँ पर छुपा लूँ तो ये सुनने के बाद पीटर कहता है प्ल cottage में और cottage के पिछले हिस्से में यानि की पिछले इलाके में एक shade में छुपा देती है और ये shade है metal का और ये इससे कहती है कि तुम यहीं छुपे रहो यहाँ पर तुम्हें कोई भी नहीं ढूंड पाएगा अब यहाँ से मिसेस चले जाती है kitchen खाना बनाने के लिए तो अब अचानक से इसे legs यानि की पौंग की आहट सुनाई देती है तो जैसे ही इसे पौंग की आहट सुनाई दे रही है उसी वक्त ये प्राथना करने लगता है ये God से pray करता है कि इसे कुछ ना हो तो अब जो legs की आवाज है ना यानि की पौंग की जो आहट सुनाई दे रही थी वो अब कम हो जाती है और यहाँ पर मिसेस खाना बना रही है जी हाँ यह डिनर बना रही है और इस डिनर का जो स्मेल है ना यानि कि इसकी जो खुश्बू है यह इस पीटर के पास आ रही है तो अब यह पीटर सोचता है कि जब टॉम घर आ जाएगा तो हम दोनों मिलकर खाना खाएंगे अब मिसेस आदी इसके पास आती है और इसे कहती है कि कोई दी यहाँ पर नहीं आ रहा है तुम एक काम करो तुम यहाँ से चले जाओ वो जो कीपर्स थेना वो इस्ट के तरफ गए है तो तुम एक काम करो तुम सौथ के तरफ चले जाओ मैं तुम्हें एक लोकेशन बताती हूँ केंट तुम इस जगा पर चले जाओ वहाँ से तुम्हें ट्रेन मिल जाएगा और तुम वहाँ से लंडन चले जाओगे तो अब यह पीटर कहता है मैं यहाँ से भागना तो चाहता हूँ लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है तो मैं ट्रेन का टिकेट कैसे लूँगा तो यह सुनने के बाद मिसेस आदीस अपने किचेन फिर से जाती है और वहाँ से साथ आठ शेलिंग्स यह दोस्तो करेंसी है पीटर मिसेस को कहता है कि I don't have words ऐसा होता है न दोस्तों कि कभी-कभी हमारे पास शब्द नहीं होते दूसरे को कहने के लिए तो इसलिए पीटर यहाँ पर कहता है I don't have words तो अब फिर से लेक्स यानिकी पॉंकी आहट के आवाज सुनाई देती है तो यह सुनने के बाद यह पीटर फिर से यहाँ पर छुप जाता है और मिसेस अपने घर के दरवाजे के पास जाती है तो यहाँ घर के दरवाजे के पास एक कीपर आता है जिसका नाम है विल्डन तो यह मिसेस आदिस से कहता है कि एक बैड निउस है और दोस्तो वो bad news क्या है वो bad news यह है कि जो tom है न वो मर चुका है जी हाँ यही बात विलडन मिसेस आदिस से कहता है और यह सारे बाते यह पीटर सुन रहा है तो दोस्तो यहाँ पर logic यह है कि पीटर ने जिसे गोली मारा था न वो और कोई नहीं वो टॉम था जी हाँ वो टॉम था अब यहाँ पर बात यह आती है कि पीटर को कैसे पता नहीं चला कि वो टॉम था तो रिवाइंड करिए आपको समझ में आएगा जब मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि वहाँ पर बहुत अंधिरा था तो इसलिए पीटर नहीं देख पाया कि वो टॉम था विल्डन कहता है कि आपके बेटे को किसी ने मार दिया और दोस्तो टॉम का जो डेट बॉडी है न वो अभी मिसेस आदिस के घर के पास आया हुआ है तो मिसेस आदिस अपडेट बॉडी के पास जाती है और उसे देखती है और यहाँ पर मैं पीटर का हाल बता दू बताना किया कि आपको तो पता ही होगा कि इसे कैसा फील होता है दोस्तो इसे बहुत गिल्टी फील होता है यहाँ पर ये बंदा विल्टन मिसेस आदीस से कहता है कि चलिए हम उसे बाद में देखेंगे जिसने इसे मारा है पहले हम इसका अंतिम संसकार कर लेते हैं तो चलिए हम पहले मिसेस केन को बुलाते है ताकि वो आपका और मेरा हिल्प कर सके इसके अंतिम संसकार को करने के लि पीटर को एक सदमा सा लगता है जी हाँ आप भी सोचते होंगे कि एक मा ऐसा कैसे कर सकती है लेकिन दोस्तों जैसा कि मैंने आपको कहानी के स्टार्टिंग में बताया था कि इनका दिल बहुत बड़ा है मिंस ये काइंड हार्टेड है और मैंने आपको ये भी कहा था कि मैं य ये प्रूफ कर दूँगा तो ये यहाँ पर प्रूफ हो गया बस दोस्तों यही था इस कहानी में मुझे उमिद है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और हाँ आप बुक को एक बार ज़रूर रिवाइस करे मुझे पता है कि आपको मन नहीं करता है बुक खुलने क क्योंकि मैं यहां पर पढ़ा ही देता हूँ और भी बहुत सारे चैनल से जो आपको पढ़ाते होंगे लेकिन आप चाहे मेरा वीडियो देखिए या उनका या आप किसी का भी वीडियो देखिए आप प्लीज एक बार बुक को ज़रूर रिवाइस करें क्योंकि हम पूरा नह ही नहीं करता तो यही मकसद है कि हम पूरा नहीं बता पाते तो प्लीज इतना तो हमने बता दिया आप प्लीज बुक को एक बार पढ़ ले और हमें पता है कि आपके स्कुल में इतना भी नहीं बताया जाता तो मिलते हैं आप से अगले वीडियो के साथ और हां मेरे एक और चानल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो आप जाए और उसे सब्सक्राइब कर ले तो मिलते हैं आपको आपसे अगले वीडियो के साथ थोड़ा फंबल हो जाता है यार